अब हम लोग पवन ऊर्जा के बारे में अध्ययन करेंगे। तो हम लोग जानते हैं कि सूर्य की किरणें धरती के अलग अलग भूभाग अलग अलग भूखंडों तथा जलाशयों पे समान रूप से नहीं पड़ती है। जो सूर्य की जो किरणें हैं, वो धरती के अलग अलग भूभाग अलग अलग भूखंड तथा जलाशयों पे समान रूप से नहीं पड़ती है और समान रूप से तप्त नहीं करती है या उसे गर समान रूप से उस समान रूप से तप्त नहीं करती है। इसके कारण क्या होती है, वायु में क्या होता है, गति उत्पन्न होता है और पवन का प्रवाह होता है। तो तो वायु में प्रवाह कैसे होता है, ये हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं कि जो सूर्य की किरण है वो धरती के अलग अलग भूभाग में अलग अलग जलाशयों में अलग अलग भूखंडों में समान रूप से नहीं पड़ती है। कहीं पे सूर्य समान रूप से नहीं पड़ती है और अलग अलग इसके कारण असमान रूप से ये सब तप्त होती है, गर्म होती है। मतलब कहीं का जलाशय कम गर्म, कहीं का ज़्यादा गर्म, कहीं ठंडा। उसी तरह भूभाग में भी इसी तरह का जो भूभाग है, कहीं पे ज़्यादा गर्मी होती है, कहीं पे कम गर्मी होती है, कहीं पे अधिक ठंड होती है। तो इन इन सब के कारण वायु में क्या होती है, गति उत्पन्न होती है तथा पवन का प्रवाह होता है। अब हम लोग पवन के गतिज ऊर्जा का उपयोग बहुत सारे कार्यों के लिए पहले से ही करते रहे। मतलब हम लोग पवन के गतिज ऊर्जा का उपयोग अपने कुछ कुछ कार्य करने के लिए पहले कर, कर करते रह रहे हैं। जैसे कि पवन ऊर्जा का उपयोग पवन चक्कियों द्वारा यांत्रिक ऊर्जा के कार्यों के कार्यों को करने में होता रहा होता रहा है। उदाहरण के लिए जैसे, उदाहरण के लिए कि बहुत सारे पवन चक्की द्वारा पवन चक्की में हम लोग जल पंप, यानी कि क्या करते हैं, पवन चक्की से हम लोग पानी ऊपर उठाते हैं। पानी को ऊपर उठाने वाले पंपों को पवन चक्की की पंखुड़ियों की घूर्णी गति का उपयोग करके कुओं से जल खींचने के लिए उपयोग होता है। तो इसका उपयोग कैसे होता है कि जैसे पवन चक्की है, उसमें उसमें जब पवन चक्की घूमता है तो जो जल है मतलब है जल होता है, तो कुआँ का जो जल होता है, तो पवन चक्की जब घूमता है, जब हवा चलती है और पवन चक्की घूमता है, तो उससे क्या होता है, जो कुआँ का जल है उसको हम ऊपर निकाल पाते हैं। उस उसके घूर्णी गति का, पवन चक्की का जो गति है, जो घूमता है, उससे हम कुआँ का जल कुआँ का जल खींच पाते हैं। लेकिन आजकल हम लोग पवन ऊर्जा को उपयोग विद्युत ऊर्जा के लिए भी, विद्युत उत्पन्न करने के लिए भी करते रहते हैं। जैसे विद्युत उत्पन्न करने के लिए करते रहते हैं। अभी पवन चक्की आजकल पवन ऊर्जा का उपयोग विद्युत ऊर्जा को के लिए भी किया जा रहा है। अब पवन चक्की कैसा होता है? तो पवन चक्की की संरचना जैसे एक लंबा, एक विशाल सा टावर टावर टाइप का विशाल एक विशाल ब्रिज, विशाल टावर होता है, जिसका जैसे कोई बड़ा सा पिलर पिलर टाइप का लोहा का बना होता है, जैसे टावर होता है, फ़ोन का टावर होता है, उस तरह का टावर बना होता है और जैसे पंख पंखे में तीन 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 पत्तियाँ होती है बराबर दूरी पे, उसी तरह उसमें भी तीन पत्तियाँ बराबर दूरी पे होती है, जो उस टावर में जुड़ी रहती है। जैसा कि चित्र, इस चित्र में हम लोग देख सकते हैं। जैसा कि इस चित्र में देख सकते हैं। ये एक टावर है, जिसमें जो अच्छे से धरती पे गड़ा हुआ है और इसमें पंखे की तरह इसमें तीन पत्तियाँ हैं, जो बराबर दूरी पे है और ये पत्तियाँ घूमती घूमती है। तो ये पवन चक्की इस तरह की होती है कि एक टावर सा स्ट्रक्चर होता है, टावर टावर सा लंब, टावर टावर सा स्ट्रक्चर होता है, उसमें तीन पत्तियाँ जैसे पंखे में लगी रहती है, उससे वो जुड़ी रहती है। अब पवन चक्की की जो घूर्णी गति है, जिससे पहले हम लोग कुएँ का पानी निकालते थे, उसका उपयोग हम लोग क्या करने लगे हैं, विद्युत उत्पन्न करने के लिए करते हैं। तो ये पवन चक्की की जो घूर्णी गति है, इससे हम लोग क्या करते हैं, टरबाइन ब्लेड को, टरबाइन को घुमाते हैं। जैसे टरबाइन को पहले घुमा रहे थे वाष्प के द्वारा, कभी जल के द्वारा, तो यहाँ पे जो पवन चक्की की घूर्णी गति है, उसका उपयोग क्या करते हैं, विद्युत उत्पन्न करने के लिए करते हैं। और इसके लिए क्या करते हैं, इससे एक टरबाइन अटैच रहता है, टरबाइन जुड़ा रहता है, जिससे क्या होता है कि पवन चक्की जब पवन चक्की घूमती है तो वो टरबाइन भी घूमता है, टरबाइन की पत्तियाँ भी घूमती है, जिससे कि विद्युत उत्पन्न होती है। अब किसी एक पवन चक्की से जो उत्पन्न होने वाला विद्युत होता है वो बहुत कम होता है, यानी कि अगर एक एक ही पवन चक्की है और उससे उत्पन्न होने वाला जो विद्युत होता है वो बहुत कम होता है। तो जिसका उपयोग हम लोग अपने दैनिक जीवन में तो कर सकते हैं, लेकिन बहुत आ, उसकी ऊर्जा जो उससे उत्पन्न विद्युत ऊर्जा होती है वो बहुत कम होती है। इसीलिए पवन चक्की में हम लोग क्या करते हैं कि बहुत सारा पवन चक्की बहुत सारे पवन चक्कियों एक किसी क्षेत्र में बहुत सारी पवन चक्कियाँ लगाते हैं और पवन चक्कियाँ लगाते हैं और उसका उपयोग हम लोग व्यापारिक स्तर पे कर सकते हैं। अभी जिस क्षेत्र में बहुत सारी पवन चक्कियाँ लगाते हैं उसे पवन ऊर्जा फार्म कहते हैं। व्यापारिक स्तर पर।
व्यापारिक स्तर पर विद्युत प्राप्त करने के लिए किसी ऊर्जा फार्म के सभी पवन चक्कियों को परस्पर युग्मित कर देते हैं, जिसके फलस्वरूप जो नेट ऊर्जा है सभी पवन चक्कियों द्वारा उत्पन्न विद्युत ऊर्जाओं के योग के बराबर की होती है। यानी कि इसका इसका कहने का मतलब ये हुआ कि एक पवन चक्की से तो हमें बहुत कम ऊष्मा बहुत कम ऊर्जा मिलती है, विद्युत ऊर्जा मिलती है। तो हम लोग क्या करते हैं कि बहुत सारा एक क्षेत्र लेते हैं, उसमें बहुत सारा पवन चक्की लगा देते हैं। अभी जो पवन बहुत सारा और उसको क्या करते हैं हम लोग युग्मित कर देते हैं, एक दूसरे से जोड़ देते हैं, जिससे क्या होता है कि सा ए, हर एक पवन चक्की का जो ऊर्जा है वो जुट जुट के एक बड़ा सा एक बहुत बड़ा विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करता है। यानी कि बहुत सारा पवन चक्की लगाएँगे और हर एक पवन चक्की से कुछ विद्युत ऊर्जा उत्पन्न होगी। अभी ये सारी विद्युत ऊर्जा ढेर सारी विद्युत ऊर्जा सारे पवन चक्कियों से मिलने के बाद जो उत्पन्न होगी उसको हम लोग व्यापारिक स्तर पे उपयोग कर सकते हैं। अभी ये जानकारी के लिए एक चीज दिया, एक जो अच्छी बात है ये है कि डेनमार्क में डेनमार्क को हम लोग पवनों का देश कहते हैं। यहाँ यहाँ की जो पच्चीस प्रतिशत से अधिक विद्युत आपूर्ति होती है वो पवन चक्कियों के विशाल नेटवर्क से होती है। जर्मनी इस क्षेत्र में सबसे आगे है और भारत इस भारत का स्थान पांचवा स्थान है पवन चक्की से विद्युत उत्पन्न करने विद्युत उत्पन्न करने के हिसाब से। और अगर भारत और भारत है अगर अपनी क्षमता का पूरा उपयोग करे तो अनुमान के हिसाब से यदि हम लोग यानी जो भारत की, हम भारत अपने देश की बात कर रहे हैं, यदि हम लोग पवन द्वारा विद्युत उत्पादन की अपनी पूरी क्षमता का उपयोग करें तो हम लोग पैंतालीस हजार मेगावाट तक विद्युत शक्ति का उत्पादन कर सकते हैं। यानी कि अगर भारत देश में पूरी क्षमता, जो भारत देश की क्षमता पूरी क्षमता के हिसाब से उत्पन्न करे तो पैंतालीस हजार मेगावाट तक विद्युत उत्पन्न कर सकते हैं, जो कि काफी ज़्यादा ऊर्जा है। इसके अलावा जो भारत में जो कन्याकुमारी है उसमें पवन जो पवन ऊर्जा फार्म है, पवन ऊर्जा फार्म मतलब वैसा क्षेत्र जहाँ पे बहुत सारी पवन चक्कियाँ होती है, वैसा क्षेत्र जिसमें बहुत सारी पवन चक्कियाँ होती है, जिनको हम लोग संयोजित करके एक दूसरे से युग्मित करके बहुत सारी ऊर्जा उत्पन्न करते हैं। ये कन्याकुमारी में है और यह तीन सौ यह तीन सौ अस्सी मेगावाट विद्युत उत्पन्न करता है।
अभी एक बात जो जानने लायक है कि पवन चक्की है, पवन ऊर्जा है, ये नवीकरणीय ऊर्जा है। यानी कि हवा तो हमें, हवा पर्यावरण में प्रचुर मात्रा में अवेलेबल है और प्रचुर मात्रा में अवेलेबल है और इसका हम लोग बार बार उपयोग कर सकते हैं। इसलिए पवन ऊर्जा एक नवीकरणीय ऊर्जा है। नवीकरणीय ऊर्जा फिर ध्यान देने वाली बात है, नवीकरणीय ऊर्जा मतलब जिस ऊर्जा का उपयोग हम लोग बार बार कर सकते हैं। तो ऐसा तो नहीं है कि एक बार हम पवन ऊर्जा का उपयोग कर लिए तो फिर दूसरे बार नहीं कर सकते, क्योंकि वो वायुमंडल में वो वायु रहेगी तो हम लोग फिर से उसका उपयोग कर सकते हैं। तो पवन ऊर्जा नवीकरणीय ऊर्जा है और एक पर्यावरण हितैषी पर्यावरण हितैषी मतलब पर्यावरण के हित में है, क्योंकि इससे कोई वायु प्रदूषण नहीं होता, इससे कोई जल प्रदूषण नहीं होता जल प्रदूषण नहीं होता, इससे किसी तरह का प्रदूषण नहीं होता है और हम लोग पर्यावरण के ही चीज़ों का उपयोग करके उन ईंधन बचा रहे हैं। तो इसलिए इसको हम लोग पर्यावरण हितैषी कर हितैषी करते हैं, क्योंकि इससे कोई प्रदूषण नहीं होता है। मतलब है पवन ऊर्जा से कोई प्रदूषण नहीं होता, इसलिए इसको पर्यावरण हितैषी कहते हैं। इसके द्वारा और इसके लिए विद्युत उत्पन्न के लिए बार बार धन खर्च करने की आवश्यकता नहीं है। तो इसके जो गुण है उसमें एक गुण ये है कि एक जो शुरुआत में जो पवन चक्की का, पवन चक्की या जो पवन जो पवन ऊर्जा फॉर्म है उसको बनाने में जो ज़्यादा पैसा जो खर्च होता है वो शुरू के समय में होता है, लेकिन बार बार धन खर्च करने की आवश्यकता नहीं होती है पवन ऊर्जा संयंत्र में। और फिर इसकी बहुत सारी सीमाएँ हैं। पहली सीमा यह है कि इसके अलावा पवन ऊर्जा के बहुत, पवन ऊर्जा के उपयोग की बहुत सारी सीमाएँ हैं। पहली बात यह है कि पवन ऊर्जा उस क्षेत्र में उपयोग की जा सकती है जहाँ पे अधिकांश दिनों में तीव्र रूप से वो वायु की वायु में प्रवाह होता है। तो पवन ऊर्जा हर एक क्षेत्र में तो हम लोग उपयोग नहीं कर सकते हैं। तो पवन ऊर्जा कहाँ उपयोग करेंगे? जहाँ वर्ष के हिसाब से अधिकांश दिन में, मतलब अधिकतर दिन में तीव्र पवन चलती हो, यानी कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा वायु बहती हो वर्ष के अधिकांश दिन में, वहाँ पे उपयोग करेंगे। जहाँ पे वायु कम बहेगी तो पवन ऊर्जा का हम लोग पवन ऊर्जा का उपयोग कर ही नहीं पाएँगे, क्योंकि उससे क्या होगा, जो पवन चक्की वो घूम नहीं पाएगी, तो उसका अधिकांश दिनों में हम उपयोग कर ही नहीं सकते हैं। इसके अलावा टरबाइन की चाल, जो टरबाइन है, टरबाइन को घुमाने के लिए जो पवन, जो वायु की गति होनी चाहिए वो होनी चाहिए पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। तो हमें ये भी ध्यान रखना होगा कि जो टरबाइन को घुमाने के लिए, टरबाइन को घुमाने के लिए जो पवन ऊर्जा चाहिए हो, चाहिए होगा, उस, तो उस केस, उस हालत में जो पवन की जो चाल होनी चाहिए, वायु की चाल होनी चाहिए, वो पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक होनी चाहिए। इससे कम अगर वायु की चाल होगी तो तो टरबाइन को हम लोग, पत्ती तो घूमेगी, पवन चक्की तो घूमेगी, लेकिन टरबाइन को हम लोग घुमा नहीं पाएँगे। तो टरबाइन की जो आवश्यक चाल बनाने की, बनाए रखने के लिए जिससे विद्युत उत्पन्न हो, वायु की जो चाल होनी चाहिए वो 15 किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक होनी चाहिए। इसके साथ ही आ, इसके साथ ही इसके लिए कुछ बैकअप चाहिए होता है। बैकअप क्यों चाहिए होता है? क्योंकि ऐसा तो होगा नहीं कि हमें हमेशा ऊर्जा हम हमेशा क्या है पवन मतलब हमेशा तीव्र रूप से हवा चलती रहेगी, तो उस समय के लिए हमें आ, हमें क्या चाहिए होता है, कुछ बैकअप चाहिए होता है, जिसके लिए हम लोग संचायक सेल का उपयोग कर सकते हैं। क्योंकि पूरे समय तो ऐसा तो होगा नहीं कि जो हवा है वो हमेशा तीव्र गति से बहती, हमेशा पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे के रफ्तार से बहती रहेगी और हमेशा बहती रहेगी। तो इसके लिए हमें कुछ बैकअप की जरूरत होगी, जिसके लिए हम लोग संचायक सेल का उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा इसकी जो अन्य सीमाएँ हैं उसमें एक यह है कि पवन ऊर्जा को लगाने के लिए जो पवन ऊर्जा फॉर्म है उसके लिए विशाल भूखंड की आवश्यकता होती है, बहुत सारे जमीन की जरूरत पड़ती है। जो पवन ऊर्जा फॉर्म है उसको लगाने के लिए बहुत ज्यादा जमीन की, भूखंड की यानी कि जमीन की जरूरत पड़ती है। और एक मेगावाट को एक मेगावाट बिजली विद्युत उत्पन्न करने के लिए दो हेक्टेयर भूमि चाहिए। तो सबसे बड़ा इसका सबसे बड़ा जो सीमा ये है कि पवन ऊर्जा को जो पवन ऊर्जा से जो विद्युत हम लोग उत्पन्न करना चाहते हैं उसके लिए हमें बहुत ज्यादा जमीन की जरूरत पड़ेगी। और एक मेगावाट के लिए, सिर्फ एक मेगावाट के लिए हमें कितने हेक्टेयर की भूमि चाहिए? दो हेक्टेयर की भूमि चाहिए। और इसका जो आरंभिक लागत है इसमें तो बार, जैसा कि हम लोग पहले देख चुके हैं कि पवन ऊर्जा में, पवन ऊर्जा संयंत्र में बार बार धन लगाना नहीं पड़ता है, लेकिन जो आरंभिक लागत है वो बहुत अधिक होता है। तो पवन ऊर्जा फॉर्म में जो आरंभिक लागत है वो बहुत अधिक, बहुत अधिक होता है। इस पवन ऊर्जा और जो पवन ऊर्जा, इसके अलावा पवन चक्कियों, इसके अलावा पवन चक, पवन चक्कियों के दृढ़ आधार, यानी जो पवन चक्की का जो टावर टाइप का संरचना है और पंखुड़ियाँ हैं, जो पवन की, पवन चक्कियों की जो पत्तियाँ हैं वो तो वायुमंडल में खुले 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 रूप में होती है, जिसके कारण अंधड़, चक्रवात, धूप, पानी के कारण ये ये खराब होती रहती है तो उन उससे बचाने के लिए इनके लिए बेहतर रख रखाव की आवश्यकता होती है। तो पवन ऊर्जा में, पवन ऊर्जा एक नवीकरणीय ऊर्जा है, ध्यान देने की बात यह है, पवन ऊर्जा एक नवीकरणीय ऊर्जा है और चूँकि इससे कोई प्रदूषण नहीं होता, इसलिए यह पर्यावरण हितैषी है। इसके उत्पादन में बार बार धन खर्च तो धन खर्च नहीं होता है, लेकिन सीमाएँ क्या है पवन ऊर्जा की? तो हम लोग पवन पवन ऊर्जा फार्म वहीं पे लगा सकते हैं जहाँ पे साल के अधिकांश दिनों में तीव्र पवन बहती हो और पवन की रफ्तार पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक होनी चाहिए, जिससे कि टरबाइन की जो चाल है, टरबाइन की जो चाल है वो हम आवश्यक चाल है उसको हम बनाए रख सकते हैं। इसके अलावा साल के हम, ऐसा तो होगा नहीं कि साल में हमेशा पवन तेज चलती रहेगी, वायु तेज चलती रहेगी, तो इसके लिए हमें बैकअप की ज़रूरत पड़ती रहती है। और फिर ऊर्जा, इसके ऊर्जा फार्म लगाने के लिए जो सबसे बड़ा सीमा है कि इसके लिए एक विशाल भूखंड की आवश्यकता होती है। एक मेगावाट एक मेगावाट के बिजली उत्पन्न करने के लिए हमें दो हेक्टेयर भूमि चाहिए होता है। और जो आरंभिक लागत होता है पवन ऊर्जा को उत्पन्न करने के लिए वो बहुत अधिक होता है। इसके और इसके अलावा जो पवन ऊर्जा का जो पवन ऊर्जा का जो संरचना है जिसमें उसका पिलर होता है और उसमें जो पत्तियाँ होती है वो वायुमंडल में खुले होती है, तो उसका बेहतर रख रखाव चाहिए होता है।